Big Boss के आज का एपिसोड बेहद ही खास होने वाला है, तो चलिए आपको बताते हैं कि आज के एपिसोड में क्या क्या होने वाला है। लेकिन उससे पहले आप वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो देखने के बाद इसे शेयर जरूर करें। आज भी Big Boss के द्वारा दिए गए टास्क को घर वाले पूरा कर रहे होंगे, तभी सना जाकर तोड़ देगी एक टीम का घर, जिसके बाद अफरा तफरी मच जाएगी और सभी एक दूसरे के घर को तोड़ने में लग जाएंगे। इसी अफरा तफरी में भाऊ का हाथ लग जाएगा देवोलीना के माथे पर। देवोलीना गुस्से में पागल हो जाएगी। भाऊ देवोलीना को सॉरी भी बोलेंगे, लेकिन देवोलीना भाऊ की एक नहीं सुनेगी और गालियां देगी, जिसके बाद भाऊ भी गुस्से वाले रूप में दिखेंगे, जिसके बाद घर वाले टास्क को बहुत ही बुरे तरीके से करेंगे। Big Boss के द्वारा दिए गए सभी सामान को भी नष्ट कर देंगे। Big Boss ये सब देख गुस्सा हो जाएंगे और अनाउंसमेंट करेंगे कि आप लोगों को शर्म आनी चाहिए, हम इस टास्क को भी रद्द कर रहे हैं। आखिर आप लोग शो में करने क्या आए हो, आप लोग शो को ही बंद करा दो, हर टास्क आप लोग रद्द करा दे रहे हो। Big Boss सबकी क्लास लगाएंगे और सबको सजा देंगे। फिर किन्हीं दो लोगों को जेल भेजने के लिए चुनाव किया जाएगा, जिसमें पारस और माहिरा को जेल जाना पड़ेगा। दोनों बेस्ट फ्रेंड जेल जाएंगे, लेकिन जेल में इन दोनों के बीच बहस होगी और दोनों एक दूसरे से बातचीत करना बंद कर देंगे। लेकिन इन दोनों के बीच बहस किस बात पे होगी, चलिए आपको बताते हैं पूरी बात। दरअसल होगा यूं कि भाऊ वहां आएंगे और दोनों की नकल करेंगे। पहले भाऊ माहिरा की नकल करेंगे और कहेंगे कि बड़े होठों वाली मैं हूँ, बड़े होठों वाली, जिसके बाद सभी घर वाले हंसने लगेंगे कि भाऊ ने माहिरा के बड़े होठों का मजाक बनाया। माहिरा भाऊ से पूछेगी कि आपको ये बात किसने बताई, तो भाऊ कहेंगे कि मुझे ये बात तुम्हारे दोस्त पारस ने बताई। पारस भी वहीं दांत दिखाकर हंस रहा होगा, जिस बात को लेकर माहिरा को बहुत गुस्सा आएगा। माहिरा कहेगी कि तुम्हारा मसला क्या है, तुम मेरे होठों का मजाक कैसे उड़ा सकते हो, तुम किसी के भी फेस का मजाक कैसे बना सकते हो, मैं तुम्हें छोड़ूंगी नहीं, मुझे तुम्हारी दोस्ती चाहिए ही नहीं, तुम एक नंबर के फालतू इंसान हो। जिसके बाद पारस को आ जाएगा गुस्सा और दोनों के बीच जमकर बहस होगी। माहिरा कह देगी कि आज के बाद पूरे शो में तुझसे बात नहीं करूंगी। तभी सना जाएगी सिद्धार्थ के पास और कहेगी कि चिंगारी तो मैंने लगाई थी, झगड़ा मेरी वजह से हुआ। तभी सिद्धार्थ कहेगा कि सना मैं तुझे माहिरा की नकल करके दिखाऊंगा। फिर सिद्धार्थ हंसेगा और कहेगा कि ये तो अच्छी बात है कि माहिरा घर में नहीं है, उसके चीखने से मेरे कान फट जाते थे। अब देखना ये है कि क्या सच में टूट जाएगी पारस और माहिरा की प्यार भरी दोस्ती। आपको क्या लगता है नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।